Hidden to study channel में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम B.Sc Ag III Sem के स्टूडेंटों के लिए टॉपिक लेके आए हैं, concept of dairying and dairying in India. आपके सिलेबस में है ये, यूनिट फर्स्ट में। तो इसके बारे में आज चर्चा करते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ डेयरिंग, डेयरिंग की अवधारणा क्या है। अब डेयरी फार्मिंग कह लीजिए या डेयरी उद्योग या दुग्ध उद्योग, कुछ भी कह सकते हैं। कृषि की एक श्रेणी है। डेयरी फार्मिंग के अंतर्गत दूध देने वाले पशुओं का प्रजनन यानी ब्रीडिंग तथा प्रबंध यानी मैनेजमेंट व दूध की खरीद और दुग्ध उत्पादों के रूप में प्रोसेसिंग यानी मिल्क प्रोडक्ट बनाना, मिल्क की प्रोसेसिंग करना आदि कार्य आदि कार्य जो है सम्मिलित होते हैं। इट मीन्स जो डेयरी से रिलेटेड सारी चीज़ें हैं इस, इसके अंदर मोटा मोटा जो दिमाग में आता है, it is called concept of dairying. इसे हम डेयरी की अवधारणा कहते हैं। अब आपका जो अब बात करते हैं डेयरिंग इन इंडिया, भारत में डेयरिंग। अब देखिए, डेयरी भारत में कई पहलुओं में महत्वपूर्ण है, जिसमें जैसे धर्म, अब जैसे गाय का हिंदू धर्म में अपना महत्व है, व्यंजन तमाम तरह की तमाम त्योहारों पर मिठाइयाँ वगैरह बनती हैं, संस्कृति, सांस्कृतिक भी इसका महत्व है दूध का, कई चीज़ों में इसका जो है दूध वूध के गाने, महिलाओं में गीत इस तरह का होता है, तथा अर्थव्यवस्था सम्मिलित है। यानी इससे पुराने समय में भी और इस समय भी इनकम का स्रोत है, यानी एग्रीकल्चर का ये एक पार्ट है और इनकम का स्रोत है, इसलिए इकोनॉमी भी इसका रोल है। और इस समय भारतीय अर्थव्यवस्था में इसका जो डायरेक्ट एनिमल हस्बेंड्री का योगदान है वो 4.11% है। अब जैसे भारत दुनिया में दुग्ध उत्पादन में प्रथम स्थान है, इस समय जो भारत का जो दुनिया में पहले स्थान पर है मिल्क प्रोडक्शन के क्षेत्र में, जो एक सौ सतासी मिलियन टन से भी अधिक है, यानी इस समय मिल्क प्रोडक्शन इसका बहुत ज़्यादा है, टॉप पर है वर्ल्ड में, फर्स्ट पहली पोजीशन पे है। भारत विश्व में पशुओं की संख्या में भी प्रथम है, यानी दुनिया के सबसे ज़्यादा पशु भारत में ही पाए जाते हैं। अब बात करते हैं भारत दुग्ध उत्पादन एवं खपत दोनों में विश्व में प्रथम है, यानी इंडिया में मिल्क प्रोडक्शन होता भी ज़्यादा है और यूज भी ज़्यादा होता है, कंज्यूम भी करता है, यहाँ का इंडियन लोग कंज्यूम ज़्यादा करते हैं। अधिकांश दूध की खपत घरेलू स्तर पर की जाती है, यानी ज़्यादातर यहाँ इंडिया में फार्मर्स अपना एक दो गाय भैंस रखते हैं और अपने परिवार के लिए यूज करते रहते हैं। हालाँकि थोड़ा हालाँकि थोड़ा निर्यात भी किया जाता है। दूध से बने भारतीय व्यंजन, अब बहुत सारी मिठाइयाँ दूध से बनती हैं, जैसे उत्तर भारत में अधिकतर पनीर, खोआ आदि प्रोडक्ट बनते हैं और खोआ की मिठाई, पनीर की जो है तमाम उसकी जैसे छेना वगैरह, इस तरह से उत्तर भारत में इनका प्रचलन ज़्यादा है। जबकि दक्षिण भारत में दही और दूध का उपयोग ज़्यादा है। अब दक्षिण भारत में दही का प्रयोग ज़्यादा करते हैं लोग, दूध का भी प्रयोग करते हैं डायरेक्ट करते तो उसका प्रोडक्ट भी बनाते हैं, परंतु ट्रेडिशनल यानी ज़्यादातर दही का प्रयोग करते हैं दक्षिण भारत में। ऐसा नहीं है कि और प्रोडक्ट नहीं बनाते हैं, या उत्तर भारत में दही का यूज़ नहीं होता है, पर पुराने समय में इन चीज़ों का अधिक होता था। दुग्ध एवं दुग्ध उत्पादों का हिंदू धार्मिक कार्यों में भी महत्व है। अब दूध का धार्मिक कार्यों में भी अपना इम्पोर्टेंस है, जैसे कई तीज त्योहारों पर दूध का चढ़ाते हैं, महादेव का भी जो है महादेव के ऊपर दूध का चढ़ाते हैं, इस तरह से धार्मिक भी इम्पोर्टेंस है मिल्क का। अब बात करते हैं हम भारतीय उपमहाद्वीप में। अब भारतीय उपमहाद्वीप की बात करते हैं, इसमें आठ हज़ार साल पहले जैबू पशुओं को पालते थे। जैबू हमारे जो है ये इंडियन जो इनको एनिमल्स को बोलते हैं, जैबू कैटल वगैरह। कम से कम वैदिक काल से दूध का सेवन किया जाता था, यानी वैदिक काल से भी दूध के प्रमाण मिलते हैं, दूध का उस समय प्रयोग करते थे। बीसवीं सदी के मध्य से लेकर अब तक, बीसवीं सदी की बात कर रहे हैं, से लेकर अब तक ऑपरेशन फ्लड ने भारतीय डेयरी उद्योग को दुनिया के सबसे बड़े उद्योग उद्योग में बदल दिया है। यानी ये उन्नीस सौ सत्तर में ऑपरेशन फ्लड स्टार्ट हुआ था और ये भारतीय डेयरी उद्योग को दुनिया के सबसे बड़े उद्योग के रूप में इसमें जाना गया। इस बहुत फेमस हुआ ऑपरेशन फ्लड प्रोग्राम, वर्ल्ड की सबसे बड़ी खाद्य योजना थी ये। तो यहाँ ज़बरदस्त इस पर काम हुआ और इसका बहुत पूरे वर्ल्ड में इसका इस इससे प्रेरित हुए और भी कंट्री, चाइना भी इससे बहुत ज़्यादा प्रेरित हुआ, इतनी बड़ी खाद्य योजना थी। भारत में अधिकांश दूध भैंसों से आता है, गायों का दूध दूसरे स्थान पर होता है। यानी हमारी इंडियन डेयरी में मोस्टली दूध भैंसों से आता है, यानी जो जितना दूध होता है उसमें भैंसों का शेयर ज़्यादा होता है दूध का। दूसरे उसके बाद में भैंसों के सेकंड नंबर पर आता है गाय का, दूसरे स्थान पर गाय का दूध आता है और सबसे कम बकरी का दूध तीसरे स्थान पर आता है। अब ट्रेडिशनल मतलब इसमें मोस्टली दूध जो है तीन भैंस, गाय और बकरी का ही यूज करते हैं। अब आजकल इसके अलावा भी जैसे ऊँट के बहुत सारे रिसर्च हो रही हैं, उसका दूध भी प्रयोग में आने लगा है, पर मोस्टली ज़्यादातर डेयरी इंडियन डेयरी में ये तीन एनिमल्स का, भैंस, गाय और बकरी, तीन का ज़्यादा दूध का प्रयोग किया गया है और इसमें सबसे अधिक जो है दूध आता है भैंसों से आता है। उसके बाद जो है इंडियन डेयरी की बैकबोन भी कहा जाता है इसको। तो इस तरह से ये dairying इन इंडिया में ये, ये टॉपिक में इस तरह से आप यहाँ लिख सकते हैं एग्जाम में। बहुत अच्छी इसमें टॉपिक है, बहुत अच्छा इसमें एग्जाम में आने के इसके बहुत ज़्यादा चांस है। और बच्चों साथ ही साथ आपको ये बता दें, इस चैनल को, ये आपका चैनल है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, शेयर करें, लाइक ज़रूर करें। लाइक करना ये बहुत ज़रूरी है। Thank you.